हेलो एवरीवन, आप लोगों ने न्यूज़ सुनी होगी, जेईई मेंस 22 के लिए हमारी डेट डिक्लेयर हो गई है और इस बार चार बार की जगह टू टाइम्स ही जेईई मेंस होने वाला है। थोड़ा सा झटका भी है, पर मुझे लगता है ये कहीं ना कहीं हमारे लिए बेनिफिट भी होगा, क्योंकि हमें क्लियरिटी है कि दो बार ही एनआई जेईई मेंस का एग्जाम देना है। अब इन दो बार में हम कैसे बेस्ट परफॉर्म करें, इसके क्या-क्या एडवांटेज हो सकते हैं और जेईई एडवांस में भी आप कैसे बेस्ट परफॉर्म करें, उसके बारे में मैं आपसे बात करता हूं। पर सबसे पहले मैं कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दूं। इसके अलावा impetus gurukul आप लोगों के लिए जेईई मेंस के लिए एक मैजिकल टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट करेगा, जिसका अनाउंसमेंट मैं नेक्स्ट वीक में करूंगा। पर अभी मैं बात करता हूं जो नोटिफिकेशन हमारे पास आया है, आप सब लोगों ने अगर देख लिया तो अच्छी बात है, पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। कैसे आप एक अच्छा परसेंटाइल स्कोर करें, जेईई मेंस में एक अच्छा स्कोर करें, अच्छी रैंक अचीव करें, ये सब बातें इस सेशन में मैं कवर करने वाला हूं, तो ध्यान से इसको एंड तक सुनिए। सबसे पहले हम बात करें जेईई मेंस 2022 के लिए, तो आप पहला काम ये करिए कि ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके, याद रखिए जैसे ही आप जेईई मेंस डालेंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट के अलावा भी बहुत सारी वेबसाइट दिखेंगी, तो सबसे पहले आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए और ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद आपको एक इंफॉर्मेशन बुलेटिन दिखेगा एनटीए की वेबसाइट पे जाके, वो पूरा अच्छे से रीड करिए, क्योंकि इसमें examination date, examination pattern, marking scheme, age limit, number of attempt, exam date, form fee, caste certificate, EWS, OBC, यानी छोटी-छोटी चीजें सब कुछ आपको यहां मिलेगा। तो पहले जब आप एक बार ये पूरा अच्छे से रीड कर लें, उसके बाद ही फॉर्म सबमिट करें, उसके पहले नहीं। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जरूर मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा। तो सबसे पहले हम बात करें कि पेपर पैटर्न की, तो पेपर दो पेपर होंगे, paper one and paper two. Paper one मतलब बी, बी और बीटेक के लिए, पेपर टू मतलब आर्किटेक्ट और बी प्लानिंग के लिए। तो पेपर वन के पैटर्न की बात करें तो वैसे ही है, maths, physics, chemistry, twenty, section A twenty, section B ten, twenty, ten, twenty, ten, total ninety question आएंगे। और सेक्शन ए में ट्वेंटी, अब ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ये न्यूमेरिकल वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन, जिसमें से टेन में से आपको कोई फाइव करना है, यानी यहां पर आपको ट्वेंटी एंड यहां पर फाइव, यहां पर भी सेम कंसेप्ट, तो ये भी सेम। और आप याद रखिए कि नेगेटिव मार्किंग का फॉर्मूला सेम है, फोर आर माइनस डब्ल्यू, मतलब फोर राइट के मार्क्स मिलेंगे और वन माइनस होगा। इवन न्यूमेरिकल वैल्यू में भी अगर आपका आंसर रॉन्ग हुआ, मान लीजिए किसी क्वेश्चन का आंसर टेन है या नियर अबाउट टेन है और आपने बाई चांस एट लिख दिया, तो आपका माइनस मार्क कट हो जाएगा। एक चीज याद रखिए, किसी भी एग्जाम में नंबर ऑफ राइट अटेम्प्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि अगर हमारा एक क्वेश्चन रॉन्ग होता है तो हमने अपने कमाए हुए नंबर में से एक नंबर कम कर लेते हैं। इसलिए कुछ छोटी-छोटी बातें ध्यान रखते हुए चलेगा। बात करते हैं यस, टाइमिंग की तो नाइन टू ट्वेल्व और आफ्टरनून शिफ्ट थ्री टू सिक्स। और ये देखिए paper A will be multiple choice question and section B will be contain numerical based questions, right. ये कुछ बेसिक चीजें मैं आपको बताता चलूंगा। पेपर का मीडियम्स देखेंगे तो किस किस लैंग्वेज में मिलेगा। अब बात करते हैं एग्जाम डेट की। तो जैसे ही हम एग्जाम डेट पर आते हैं तो एग्जाम डेट में एक चीज याद रखिएगा, सेशन वन जो है वो अप्रैल में है और सेशन टू जो है वो मई में है। अब जो ट्वेल्थ अपेयरिंग स्टूडेंट है उनको हो सकता है प्रॉब्लम आए सेशन वन में स्पेशली, क्योंकि कुछ स्टेट या सीबीएसई के एग्जाम्स अप्रैल में हो सकते हैं और एनटीए ने इस बार क्लियर कर दिया है कि अगर आपकी डेट मान लीजिए ट्वेल्थ एग्जाम की डेट इनमें से या इनमें से कोई आती है या कुछ भी होता है तो वो उसको कंसीडर नहीं करेंगे। इसका मतलब यह है पिछले दो बार से बहुत सारी चीजें हुई हैं पर इस बार ऐसा नहीं होगा। तो अगर आपने ये किसी भी कारण से नहीं दे पाए, चाहे वो स्कूल के एग्जाम्स हो या फिजिकली प्रॉब्लम हो, तो आपको एक साल वेट करना पड़ेगा। इसलिए पर यह पक्का है कि देखिए अगर किसी के ट्वेल्थ के एग्जाम अप्रैल में हुए तो मई अटेम्प्ट दे पाएगा। अगर कुछ बोर्ड के मई में, वैसे नॉर्मली ट्वेल्थ के होते नहीं, पर अगर किसी स्टेट बोर्ड के मई में हुए तो वो अप्रैल एग्जाम को दे सकता है। इसलिए ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, इस पर पैनिक नहीं होना है। दूसरा, जो ट्वेल्थ ट्वेंटी में पास किए हुए हैं, ट्वेंटी वन में या ट्वेंटी टू में जो अपेयरिंग है, वो तीनों लोग इसमें अपेयर हो सकते हैं। स्पेशली मैं वो बच्चों से एक बात कहना चाहूंगा जिनका ट्वेल्थ कंप्लीट हो चुका है, उनके लिए मैं कहूंगा कि अप्रैल अटेम्प्ट बहुत ही अच्छा है। इवन अगर आपका ट्वेल्थ का एग्जाम खत्म हो जाता है तो आप ट्राई करें कि अप्रैल में ही अच्छे से दें, और मैं सलाह यही दूंगा कि दोनों अटेम्प्ट ही दीजिए, कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि हमें पता है कि हमारे बेस्ट स्कोर को ही कंसीडर किया जाने वाला है, तो आपके लिए अच्छा है। पर फिर भी अगर आप, क्योंकि अप्रैल अटेम्प्ट आप अच्छा क्वालिफाई करते हैं, तो जुलाई में जब आप जेईई एडवांस का एग्जाम देंगे तो आपके लिए दो मंथ से ज्यादा का टाइम मिलता है लगभग, ये आपका एक एडवांटेज है। और ट्राई ये करना चाहिए कि कम से कम जेईई मेंस में आप 98, 99 एंड 99.95, 99 तक जितना अच्छा परसेंटाइल आप जेईई मेंस में बनाएंगे उसके दो फायदे होंगे। एक, जेईई मेंस का अच्छा परसेंटाइल मतलब आपके पास एक अच्छा एनआईटी होना, और उसके बाद जब आप जेईई एडवांस देंगे तो आपके पास एक अच्छा कॉलेज ऑलरेडी होगा, तो एक कॉन्फिडेंस होगा, खोने के लिए कुछ नहीं है, आपकी परफॉर्मेंस अपने आप बढ़ जाएगी। अदरवाइज हमें ये पता है कि 2.5 लाख लोग जो हैं वो जेईई मेंस क्वालिफाई करके एडवांस देंगे, पर सीट तो इतनी नहीं है। तो अगर हमारी पोजीशन अच्छी आई, हमने एक अच्छा स्कोर, अच्छा परसेंटाइल किया, तो इसका मतलब है कि हम जेईई एडवांस तो देंगे ही देंगे, साथ में हमारे पास एक एनआईटी भी है।
और इसलिए मैं आप सबको एक बात बोलूंगा कि आप अच्छा स्कोर करें कैसे, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। तो अच्छा स्कोर करने का एक सिंपल सा लॉजिक है कि एक तो आप एनसीईआरटी की बुक को अच्छे से सॉल्व करें। पिछले कुछ समय से आपने एक बात नोटिस की होगी कि जेईई मेंस के पेपर में डायरेक्टली एनसीईआरटी के क्वेश्चन आ रहे हैं, स्पेशली केमिस्ट्री में, फिजिक्स में भी आते हैं, मैथ्स में भी आते हैं। पर आप अगर एनसीईआरटी की बुक को अच्छे से सॉल्व कर रहे हैं, इस मीन्स कि आप मान के चलिए कि आप जेईई मेंस में अच्छा परफॉर्म करेंगे, इसमें कोई डाउट ही नहीं। एनसीईआरटी, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर या आप इसके साथ साथ जो भी आपने गाइड सॉल्व करी होगी वो सब। और अब क्या करना चाहिए, अगर आपका टारगेट अप्रैल अटेम्प्ट है तो अब आपको क्या करना चाहिए? सिंपल सा लॉजिक है, अगर अप्रैल अटेम्प्ट है तो आपको अब लगभग नया पढ़ना बंद कर देना चाहिए, क्योंकि किसी भी एग्जाम में सक्सेसफुल होने के लिए एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो पढ़ा है उसका रिवीजन करना और लास्ट टाइम में जो वन मंथ में पढ़ा है उसका क्विक रिवीजन करना, यानी तीन फेज करना। एक जितना पढ़ाई अभी तक की है वो, अब उसको आप वन मंथ में, जैसे आज है सेकेंड मार्च, तो आप टारगेट रखिए कि सेकेंड अप्रैल तक आपने जो पढ़ाई की है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की, उसको कंप्लीट करें three is to two is to one के रेशियो में, तीन घंटे मैथ्स, दो घंटे फिजिक्स, एक घंटे केमिस्ट्री। और आखिरी के दस से बारह दिन, टेन टू ट्वेल्व डेज, आप जितना इस एक मंथ में पढ़ा उसको रिवाइज करें, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि सिलेबस हंड्रेड परसेंट करो, इंपॉर्टेंट ये कि जो सिलेबस करो वो हंड्रेड परसेंट करो। भले आपका फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट सिलेबस कवर हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर ये फिफ्टी सिक्सटी परसेंट हंड्रेड परसेंट होगा तो उसका फायदा मिलेगा। तो अभी का जो समय है, अब आप लोग जितना पढ़ा है उसको रिवाइज करिए। जैसे मैं नेक्स्ट वीक से जो आपके साथ टेस्ट सीरीज स्टार्ट करूंगा उसमें टॉपिक वाइज और फुल लेंथ टेस्ट दोनों तरह के दूंगा, मतलब एल्जेब्रा का हुआ, कोऑर्डिनेट का हुआ, ट्रिग्नोमेट्री का हुआ, कैलकुलस का हुआ, इस तरह से हम टेस्टिंग करेंगे और उसके साथ साथ फुल लेंथ टॉपिक्स भी रखेंगे। तो आपकी उसमें परफॉर्मेंस आपको पता चलेगी, टेस्टिंग से आप अपने आप को कहां कहां इंप्रूव कर सकते हैं, दूसरा क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है, सिलेक्ट कैसे करना है, सॉल्विंग अप्रोच क्या है, इन सब पे ध्यान दोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट फायदा मिलेगा। बिल्कुल पैनिक ना हो, पैनिक होने से कोई रिजल्ट नहीं सुधरता, तो बी कूल, बिल्कुल एकदम शांत मन से पेपर देने की, पेपर और पढ़ाई करिए, आपको उसका फायदा मिलेगा। तो अभी तक जितना पढ़ा है उतनी ही चीज को रिवाइज करके अच्छे से तैयार करें और आखिरी महीने में जो अभी आप एक महीने में पढ़ेंगे, आखिरी दस दिन में उसका रिवीजन जरूर करें। अच्छा, इसके अलावा एक चीज और बोलूंगा कि ये फॉर्म की डेट जो है वो फर्स्ट ऑफ मार्च से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक का टाइम है। अगर आपके एग्जाम्स आने वाले हैं तो आप जितनी जल्दी फॉर्म भर दें अच्छा है, फॉर्म फिनिश करके अपनी पढ़ाई पे फोकस करें। ये कुछ छोटी-छोटी चीजें हैं जो ध्यान रखिएगा।
ये ऑफिशियल वेबसाइट है बेटा। इसके अलावा ये जेई एडवांस के लिए आपको पता है कि जो जुलाई की डेट है, जेई एडवांस के लिए आप फॉर्म भर सकते हैं, JEE advance in July third, paper one and paper two. अच्छा, आप एक चीज और याद रखिएगा, जब भी किसी एग्जाम को हम देते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के लिए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी पे जाइए, हो सकता है क्लियर ना दिख रहा हो तो यहाँ पर जाके आपको सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी, इंफॉर्मेशन ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन, फिर ये सारी डेट, टाइमिंग्स, ओके, ये सब आपको मिलेगा। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे जब आप विजिट करेंगे तो सारी चीजें पता चलेंगी। बेसिक मैंने छोटी-छोटी चीजें आपको बता दी हैं, तो आई थिंक आपको क्लियर होगा। तो आप बस ध्यान ये रखिए कि अगर आपका टारगेट है अप्रैल सेशन तो बिल्कुल जुट जाइए और रिवीजन स्टार्ट कर दीजिए। अगर एक सेवा आपके ट्वेल्थ के पेपर आ रहे हैं और इन्हीं किसी डेट में है तो भी फॉर्म तो फिल करिए, हो सकता ना दे पाए तो आपके पास मई अटेम्प्ट है ही। और ट्राई यही करिएगा कि जुलाई अटेम्प्ट, ओ सॉरी अप्रैल अटेम्प्ट में बेस्ट परफॉर्मेंस दो। एक सेवा नहीं आती तो हमारे पास यहाँ पर फिर से मौका है और जो मिस्टेक यहाँ की गई है वो यहाँ पे सुधार लेंगे और उसके बाद भी वन मंथ आएगा जो कि जेई एडवांस के लिए हमें अच्छे से रिवीजन करवा देगा। चलिए, thank you and all the best, take care of yourself.